प्रस्तुत कविता में कवी ने उन भावनाव को दर्साया है जो फागुन जैसे महीने में अचानक से बारिष क्या एत्पन्द होती है आज अचानक से फिर आप पहुचा फागुन में सावन सुबह उड़ी की धूल शाम को घिराए बादर बासंती रातों में वर्सा किन आखों का जल पतज़ड की नंगी डालों में पुलक उठा यवन आज कहां से फिरा पहुचा फागुन में सावन प्रस्तुत पंग्र में कभी क्या कहते हैं कि सुबा की टाइम तो धूल उड़ रही थी और शाम को अचानक से बादल गिराए बस अंते रातों में किन आखों का जन वर्षा की रूप में गिर रहा है जो पतज़ड की वज़े से जो डालिया थी वो पत्र विहीन हो गई थी मानों उन में नै नै कोपल उभद उठे हूं और इस तरह से आज कहां से अचानक से फागुन जैसे महिनी में सावना पहुचा है सौंधी सौंधी मिट्टी मह की गमक उठा उपवन बिजली कौंधी आस्मान में धर्ती में सिहरन होली में कजली गाने को फिर लल्चाया मन आज कहां से फेरा पहुचा फागुन में सावन मिट्टी की सौंधी सौंधी खुश्बू से पूरा बगीचा मानू मह पुठा हो और जो आस्मान में बिजली चमक रहिए कड़क रहिये तो मानो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे धर्ती में कप कपी उठ रही है और जिस तरह से होली के आफसर पर होली के मौसम में जैसे कजली गाने को जी लल चाता है बिल्कुल उसी तरीके से हो रहा है इस तरह से आज कहां से फिर आ पहुचा फागुन में सावन हर्याली का स्वप्न थिरकने लगा पुत्लियों में अलियों का उन्मान की शोखी आई कलियों में तपन बिना क्या मोले तुम्हारा जीवन धन रसधन आज कहां से फिर आप पहुचा फागुन में सावन मानो हर्याली का स्वफन हमारी आखों के सामने पुत्लियों के सामने ठिरकने लगा हो नित्य करने लगा हो और अलियों भौरों को चित विभ्रम कर देने वाली ध्वनी कि जैसे वो सोई हुई कलियों के बीच में हो जिस प्रकार से तपन के बिना कोई मूल्य नहीं होता हमारा जब तक हम तपते नहीं, वैसे हम निखर नहीं पाते हैं, ठीप, उसी प्रकार से अगर हमने जीवन में दुख का अनभव नहीं किया है, तो हम सुख को भी महसूस नहीं कर पाते हैं, चाहे फिर वो जीवन धन हो या रस धन हो, और इस तरह से आज कहां से आ पहुचा, खियान रखियेगा, अच्छे से रहिएगा, थैंक यू